नमस्कार दोस्तो आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में स्वागत है तो दोस्तो कल हम विश्व के भुगोल में वाईयू मंडल की चर्चा कर ली थी आज हमारा जो टोपिक है विश्व के भुगोल में उसका नाम है इस्थल मंडल क्या नाम है इस्थल मंडल तो दोस्तो संद्रम में इस्थल मंडल की चर्चा करेंगे किस की चर्चा करेंगे हम इस्थल मंडल की चर्चा करेंगे जिसमें हम इस्थल मंडल से समंदित विभिन किस तरह जो है भाग है इस पर जैसे इस्थल मंडल में विशेषता आपके क्या आते हैं महाद्यूप आते हैं हम इन महाद्यूपों के बारे में आपके सामने क्या करेंगे चर्चा करेंगे ठीक है स्थलमंडल में हम किन के बारे में चर्चा करने वाले हैं महाद्यूपों के बारे में तो सबसे पहले बात मैं आपको बता देता हूँ इन महाद्यूपों का निर्मान कैसे हुआ तो परत्यू के निर्मान के समय जैसे मानलो एक मद्धे में भाग था जिसका जो है इस्तलिया भाग था और इस इस्तलिया भाग का इन्होंने नाम दिया था आपके पेंजिया क्या नाम दिया था पेंजिया नाम द नाम दिया था पैंथा लासा नाम दिया था पैंथा लासा के बारे में हम बाद में अद्धन करेंगे हम एक बार देखते हैं इस पेंजिया के बारे में तो देखो विद्यारतियों मैंने आपको बता दिया भी पेंजिया सबद और पेंथालास सबद का प्रियोग सिर्वा पर्थम किस ने किया था तो वेगनर महोद्या ने किया था ठीक है और इस जो ये पेंजिया जो भाग है ठीक है कौनसा भाग है ये जो पेंजिया जो इस तलिय भाग है इस पर पलवन सीलता का बल और जवारिय बर लगा था इस पर ठीक है इस तलिय भाग पर एक तो आपके कौनसा पलवन सीलता ठीक है और दूसरा आपके अगर मैं नाम तो ये जो है ये इस पर बल लगे थे किस पर इस स्थलिय भाग पर ठीक है कौन कौन सा पलवन सिलता और जवार ये बल लगे थे इस पर जिस से ये जो स्थलिय भाग पेंजिया है ये पेंजिया जो है आपके दो टुकडों में तूट गया ठीक है दो भागों में क्या हो गया ये तूट गया था कौन सा भाग आपके पेंजिया भाग दो भागों में तूट गया जैसे मालो ये आपके एक भाग ये जैसे उपर की तरफ रह गया और एक भाग नीचे की तरफ ऐसे रह गया तो इसमें क्या हुआ कि एक भाग आपके उपर की तरफ रह गया और एक भाग कि वे निचे का निचे की तरफ और बीच में जो है आपके क्या बर गया था जली ठीक है पानी या फिर आप कह सकते हो इस पानी को आपने अपने अनुसार नाम दे दिया जिसको मैं नाम दे देता हूई यहाँ पर एथी से सागर ठीक है एथी से सागर भाग बर गया और उपर जो है उपर का भाग वो तो कहला है आपके अंगारा लेंड कौन सा भाग कहला है अंगारा लेंड और नीचे का जो भाग है आपके वो क्या कहला है गोडवाना लेंड ठीक है उपर का भाग क्या कहला है आपके अंगारा लेंड और नीचे का भाग जो है वो आपके क्या कहलाया गोडवाना लेंड इसे लोरेशिया भी नाम दिया गया है यह भी ध्यान रखना क्या नाम दिया गया है ठीक है अब जैसे जैसे आपको पता है समय बीता चला गया तो यह अंगारा लेंड और गोडव टुकडों में टूट गई और टुकडों में टूटने के बाद इसे जो है जो आपके महाद्यू बने एक तो आपके बना उत्री अमेरिका क्या बना उत्री अमेरिका एक आपके बना योरोप और एक आपके बना तीसरा जो महाद्यू बना वो आपके था कौन सा एशिया कौन स इसलिए इन दोनों भगों का नाम आपके क्या था यूरेशिया था तो इसे क्या क्या उत्री अमेरिका है जो आपके यूरोप है एशिया बने और इसी जो आपके अंगारा लेंड है इसी से ही आपके जो है एक विश्व का सबसे बड़ा द्वीप जो है जिसका नाम आपके न ठीक है ब्रिटेन छेतर की अंदर और वही बाग आइस लेंड है ब्रिटेन छेतर है वो यह सारे सारे किस्से बने थे वो आपके अंगारा लेंड से बने थे विशेष थे हम माध्यूप की बात करें तो कौन-कौन सा बना था उतरी अमेरिका योरोप और एसिया ये तीन महादीव जो है वो किसे बने थे आपके अंगारा लेंड से बने थे जब इस गोडवाना लेंड का टुकडो में विवाजन हुआ तो गोडवाना लेंड से एक तो आपके बना धक्षिन अमेरिका क्या बना धक्षिन अमेरिका बना एक आपके बना अफ्रिका कौन सा माध्यू बना अफ्रिका और एक आपके बना आस्ट्रेलिया कौन सा माध्यू बना आस्ट्रेलिया और इसके तोटने के बाद आपके एक जो पांचों महाधीप है उसका नाम है अंटारक्टिका बना कौन सा अंटारक्टिका बना और एक मुखे रूप से मै यहां नाम लिखना चाहूंगा प्राइद यूपिय भारत ठीक है क्या है नाम है प्राइद यूपिय भारत तो आपको ध्यानों ना यह जो प्राइद यूपिय भारत है यह प्राइद यूपिय भारत महादिप नहीं है ठीक है लेकिन यह पहले जो है, किस से तोटकर बना था ये, आपके गोडवाना लेंड से तोटकर बना था, कौन सा प्रायद्यूप ये भारत बाद में जो है चटानों के आपसी दबाओ के कारण ठीक है बलों के कारण जो है ये प्रायद्यूप ये भारत जो है वो क्या हो गया था अलग हो गया था तो अगर हम इन महाद्यूपों की स्तिति की चर्चा करें तो मैं आपको बता देता ह कि इस त्रहें से जो है आपके विशो में आपके महाद्यूप दिखाई देते हैं जिसमें आपके मैं अलग-लग महाद्यूप के नाम लेना चाहूंगा आपके सामने जैसे आपको उपर ही उपर जो आपको दिखाई दे रहा है यह आपके कौन सा महाद्यूप है उत्री अमेर एशिया वह आपस में क्या है जुड़े हुए है यूरोप और एशिया जो है आपस में जुड़े हुए है नाम इनका दोनों का क्या था संयुक्त रूप से आपके यूरेशिया था ये भी किस से बने हैं आपके अंगारा लेंड से बने हैं ठीक है और एक यहां पर जो आपके सबसे बड़ा जो ड्वीप है जिसका नाम क्या है ग्रीन लेंड ये भी आपका किसका भाग मना जाता है जो है किसका भाग मना जाता है अंगरा लेंड का भाग मना जाता है और इसके बाद अगर हम बात करें कि जो पेंजिया से जो अगला भाग टूटा था आपके गोडवाना लेंड, उस गोडवाना लेंड से आपके कौन-कौन से जो है महाद्यूपों का निर्मान हुआ, तो एक तो आपके सामने नाम आता ही है, डक्षिनी अमेरिका का, किसका नाम आता है, डक्षिनी अमेरिका का, एक आपने इसका नाम सुना ही होगा क्या नाम है इसका अफ्रीका कौन सा माध्यूप है अफ्रीका और एक आपने आगे नाम सुना ही होगा इसका आस्टेलिया कौन सा आस्टेलिया चेतरफल की दृष्टी से अगर बात करें तो विश्व का सबसे छोटा महाध्यूप है और एक से किस भाग से आपके जो है गोर्डवाना लेंड का निर्मान हुआ है इसी तरहें से आपके जो यह चीज भाग दिखाई दे रहा है ठीक है यह भाग जो आपके दिखाई दे रहा है इसको नाम दिया गया आपके क्या प्राइडवीपिय भारत क्या नाम दिया गया है और आपके गोडवाना लेंड का भाग के माना जाता है ठीक है तो ये विश्व के संद्रम में साथ महाधीप है छेतर्फल की दृष्टी से सबसे बड़ा महाधीप आपके कुन सा है तो आपको ध्यान होना चाहिे कौन सा है आपके एशिया है ठीक है और छेतरफल की दृष्टी से सबसे छोटा महाद्यूप उचे तो आपके नाम याद होना चाहिए कौन सा है आस्ट्रेलिया है ठीक है तो इनकी हम अलग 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 चर्चा करेंगे भी कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है क्योंकि हम इन जो जितने भी आपकी ये जो महाद्यूप हैं आपको दिखाई दे रहे हैं सारे हाँ एक बार आप देख लीजिए गार ये जितने भी हमने महाद्यूप है इनकी हम किस कि स्थिति की चर्चा करेंगे तो एक तो हम महाद्यूपों के संद्रम में जो आपके स्थलमंडल हमने बोगोलिक स्थेती के बारे में चर्चा करेंगे किसके बारे में बोगोलिक स्थेती के बारे में चर्चा करेंगे तीसरी बात हम इनमें जो आने वाले प्रमुक परवस रंकला है मुख्य रूप से उनकी चर्चा करेंगे फिर हम परवस रंकलाओं के बाद पठार पहाड है य किस महाद्यूप में वहती है, विश्वय के सबसे अधिक देशों में बहने वाली नदी जो है, वो कौन से बागों में, वो सारी चर्चा करेंगे, और इन में आने वाली मुखे रूफ से जी लें, वो कौन कौन सी है, इसके साथ साथ हम देखेंगे, पर मुख जो गास के मेद है इस महाद्यूप में कौन सा गास का मेदान है इस महाद्यूप में कौन सा है उनकी चर्चा करेंगे फिर हम इन महाद्यूपों की खनीज खनीज और इसके बाद हम चर्चा करेंगे महाद्यूपों की कृश्य के बारे में चर्चा करेंगे ठीक है इसके बाद हम महाद्यूप आज के मैदानों को देखेंगे, खनीज को देखेंगे, क्रिशी को देखेंगे, औरे जन जातियों की चर्चा हम अलग-लग महादिपों में आपके करने वाले हैं, तो यह आप ध्यान रखना, और अब हम जो सबसे पहले आपके महादिप पढ़ेंगे, उसका नाम है आपके अ अर्थार्थ ध्यान रखना है आपको जो कि आपके गोडवाना लेंड से बने थे, ठीक है, आप कहते हो अंटारक्टिका की चर्चा कर लेते हैं, आप कहते हो आस्ट्रेलिया की चर्चा कर लेते हैं, एसिया की चर्चा कर लेते हैं, चाहिए हम पहले अंटारक्टिका देख लेते हैं चलो एक बार ठीक है एक बार फिर से आप देख लीजिए इस डाइग्राम को फिर हम आगे चलते हैं कि अब हम आपके सामने जो है चर्चा करेंगे कि मैं नाम लिएक देता हूं यहां पर कि अंटारक्तिका कौन सा महादिव आपके अंटारक्तिका महादिव सबसे पहले हम किसकी चर्चा कर रहे हैं आपके सामने अंटारक्तिका महादिव ठीक है और पहली बात तो आप को पता ही होगा कि अंटारक्टी का जो महादिव है ये किसका भाग माना जाता है तो गोडवाना लेंड का भाग माना जाता है अंटारक्टी का महादिव किसका भाग माना जाता है तो आपको याद ही होगा अभी बताया मैंने गोडवाना जो है भाग म और ये कौनसे गोलार्द में इसतिता है, जैसे मान लो, मैं यहां पर आपके सामने पर्थवी, ठीक है, और ये परत्वी का जो बीच की रेखा है जीरो डिगरी नाम आपने क्या दे दिया इसको बूमबद्य रेखा क्या नाम है इसका बूमबद्य दे रेखा ये कौन सा गोलार्द है उत्री गोलार्द है उत्री गोलार्द है और ये कौन सा गोलार्द है आपके दक्षिनी गोलार्द है और ये जो है आपके दक्षिनी गोलार्द में ये आपके उत्री दुरुव हो गया और ये आपके कौन सा दुरुव है यहाँ पर दक्षिनी दुर भी मैंने आपको बताया है यह कौन सा माधिप थीका महाधिव यहां डिहान सब्सक्राइब तो आपसे पूछा जासकता है दखशिन दुरव जो है वह एंटारक्टिका महदूप में है dab मैं मैं इस इस एन्टारक्टिका महादूप की उपनामों की चर्शा करूंगा झाल आधिका महादूप के से उपनाम कौन कौन से है झाल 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 झाल